हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? आज आपके लिए technoshiksha लाया है हिस्ट्री का क्लास 11 का चैप्टर नंबर 3, और ये है चैप्टर नंबर 3 का लास्ट पार्ट यानी कि पार्ट नंबर 4। अगर आपने पहले तीन पार्ट नहीं देखे हों तो पहले अच्छे से तीनों पार्ट को देखें और फिर चौथे पार्ट को शुरू करें। चौथे पार्ट जिसका नाम है, मैंने कहा इस चैप्टर 3 जिसका नाम है an empire across three continents, यानी कि तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य। तो कौन सा साम्राज्य की बात कर रहा है ये तीन महाद्वीपों में जो फैला है? रोमन साम्राज्य। तो मैंने कहा सभी बच्चे जो 11वीं क्लास के छात्र हैं वो, और जो सभी कॉम्पिटिशन्स की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स हैं, उन सभी के लिए ये चैप्टर बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम्स के लिए एनसीईआरटी को जरूर तैयार करें। तो मैंने कहा चाहे आप दिल्ली पुलिस, एसएससी, डीएसएसबी, यूपीएससी किसी भी लेवल का एग्जाम दे रहे हैं, आप वीडियो को ध्यान से सुने, समझें और नोट्स तैयार करें। तो मैंने कहा चैप्टर नंबर 3 और इसका नाम है तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और अगर आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबाएं और अपने सभी साथियों को जिनको इसकी ज़रूरत है forward ज़रूर करें। आते हैं आज मैंने कहा इसके अंदर जो पहला टॉपिक है वो है रोमन साम्राज्य में श्रमिकों पर नियंत्रण। Okay, controlling workers in the Roman empire. क्या कहता है, रोम साम्राज्य में दास प्रथा जो है व्यापक रूप से प्रचलित थी। दास प्रथा, दास आप समझते हैं स्लेव यानी गुलाम, ठीक है। तो गुलाम जो प्रथा थी वो व्यापक रूप से प्रचलित थी। क्या कहता है, अब इसमें श्रमिकों पर नियंत्रण में हम कुछ पॉइंट्स दे रहे हैं, जिसमें पहला पॉइंट्स है दासता की मजबूत जड़ें, स्ट्रॉन्ग रूट्स ऑफ स्लेवरी। कहता है the roots of slavery है deep roots in both the Mediterranean and in the Near East, यानी कि वेस्ट एशिया। कहता है जो दासता की जड़ें हैं बहुत ही गहरी थी, कहाँ पर? भूमध्य सागर वाले क्षेत्र और इसका जो निकटवर्ती पूर्वी क्षेत्र है, इसका जो नियर पूर्व का क्षेत्र है, यानी कि एशिया का पश्चिम का क्षेत्र और इस रोम का पूर्व का क्षेत्र। ओके, नक्शे में आप सभी ने देखा था जो मैंने इससे पहले वाले पार्ट में आपको बताए थे कि कैसे ये तीन साम्राज्य तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य है और कौन से तीन महाद्वीप थे हमने ये भी देखा था। ये तीन महाद्वीप थे, शाबाश, वेरी गुड, यूरोप, अफ्रीका और एशिया। शाबाश। कहता है even after Christianity became the state religion in the fourth century slavery did not change. चौथी शताब्दी में ईसाई धर्म को राज्य धर्म बनाने के बाद, तो राजधर्म कब बनाया ईसाई धर्म को? चौथी शताब्दी में। तो जब चौथी शताब्दी में ईसाई धर्म को राजधर्म बनाया उसके बाद भी दासता में कोई परिवर्तन नहीं आया, तब भी दास प्रथा ऐसे ही चलती रही।
कहता है दूसरा पॉइंट जो हमारा श्रमिकों पर नियंत्रण में है, स्लेव पॉपुलेशन, जो दास जनसंख्या है। कह रहे रोमन साम्राज्य में जो बहुत बड़ी आबादी थी वो दास थी। दास एक बहुत बड़ी जनसंख्या का भाग था। तो अगस्टस के शासनकाल में ये कहता है इटली की जो कुल 75 लाख की आबादी है उसमें से 30 लाख जो है दास थे। क्या कहता है, 75 लाख की आबादी में 30 लाख दास थे। किसकी, किसके समय? अगस्टस के समय। ओके, 3 मिलियन, मिलियन आप जानते हैं मिलियन 10 लाख का होता है। ओके, तो 30 लाख का मैंने कहा दासों की संख्या थी 75 लाख की आबादी में। चलें आगे, कहता है अगला रोमन साम्राज्य में श्रमिकों का नियंत्रण। मैंने कहा इसमें तीसरा पॉइंट आता है अर्थव्यवस्था के विकास में सहायक। ये जो दास थे ये इकोनॉमी के ग्रोथ में बड़े ही सहायक यानी हेल्पफुल थे। Slaves were a major contributor to the Roman empire economy, क्योंकि इनकी संख्या ज़्यादा थी, सारा श्रम ये कर रहे हैं, सारा मेहनत मजदूरी का काम ये कर रहे हैं, तो फैक्ट्री में काम कर रहे हैं, खेतों में काम कर रहे हैं, सभी जगह उत्पादन का काम ये कर रहे हैं, तो इससे इकोनॉमी में ये मैंने कहा हेल्पफुल थे। Most of the labour done by slaves, ज़्यादातर जो मैंने कहा श्रम का भाग था दासों द्वारा करवाया जाता था। अगला पॉइंट है the practice of keeping slaves in the family. परिवारों में भी दासों को रखने का प्रचलन था। प-, लोग परिवारों में दासों को खरीद कर लाते थे और उनसे अपने घर तक के काम करवाए जाते थे। ठीक है, पांचवा पॉइंट है capital investment status to the slaves. जो स्लेव्स हैं उन्हें कैपिटल इन्वेस्टमेंट का दर्जा दिया गया, पूंजी निवेश, ये इन्वेस्टमेंट है। अगर मैंने दास खरीदे हैं, जितने ज़्यादा दास मेरे पास है यानी मैंने इन्वेस्ट करा है पैसा, ये इन्वेस्टमेंट की नज़र से देख रहा है। कह रहा है दासों को पूंजी निवेश की नज़र से देखा जाता था। ठीक है, रोम के एक लेखक ने तो जमींदारों को उन गुलामों को इस्तेमाल न करने की सलाह दी जहां फसल की कटाई के लिए उनकी बहुत बड़ी संख्या में आवश्यकता हो एवं जहां मलेरिया जैसी बीमारियों से उनके स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचता हो, ताकि वो हेल्दी रहे, फिट रहे। आपका वो इन्वेस्टमेंट है, उसे आप इधर उधर के छोटे छोटे मोटे कामों में वेस्ट ना करें। सिक्स पॉइंट में कहता है दासों से क्रूरतापूर्ण और सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार, दोनों तरह का व्यवहार होता था। क्या कहता है, जहां एक और जो अपर क्लास है वो उनके साथ बड़ा ही ब्रूटली बिलीव कर, ब्री, अ, आपका बिहेव करता था, कैसा क्रूरतापूर्ण व्यवहार करता था। ओके, पर जो दूसरी ओर ऑर्डिनरी पीपल जो है वो कहता है उनके साथ ज़्यादा सिंपैथेटिक और लविंग रहते थे, यानी कि उनके साथ सहानुभूतिपूर्ण और प्रेम का व्यवहार करते थे। तो मैंने कहा इनके साथ दोनों तरफ का व्यवहार, अपर कास्ट जो अपर क्लास है वो इनके साथ कैसा कर रहा है, क्रूरतापूर्ण व्यवहार, और जो मैंने कहा ऑर्डिनरी पीपल है वो इनके साथ खड़े हैं। ठीक है, ये आपकी किताब में एक इसका उदाहरण भी दिया गया हुआ है, एक एग्जाम्पल दिया हुआ है। कहता है दासों के प्रति व्यवहार, on the treatment of slaves. क्या कह रहा है, कुछ ही समय बाद शहर के शासक ल्यूसियस पेडेनियस सेकंड्स का उसके एक दास ने कत्ल कर दिया, एक शासक का कत्ल कर दिया ल्यूसियस का। और उसके बाद कहता है पुराने रिवाजों के अनुसार यह आवश्यक था कि एक ही छत के नीचे रहने वाले प्रत्येक दास को फांसी दे दी जाए।
तो बहुत से निर्दोष लोगों को बचाने के लिए भीड़ इकट्ठा हुई, यानी कि ऑर्डिनरी पीपल उनके साथ खड़े हुए और दंगे तक शुरू हो गए। सेनेट भवन को घेर लिया गया। हालांकि सेनेट भवन में अत्यधिक कठोरता का विरोध किया जा रहा था, परंतु अधिकांश सदस्यों ने परिवर्तन किए जाने का विरोध किया। तो कह रहा है जो सेनेटर फांसी देने के पक्ष में थे उनकी बात मानी गई। तो पत्थर और जलती हुई मसाले लिए भीड़ उनके आदेशों को क्रियान्वित करने से रोकने के लिए आई। तो लोगों ने जो कि इन दासों के वध का विरोध कर रहे थे, कि, कि फांसी का विरोध कर रहे थे, ठीक है ना। तो ये कहता है इस तरह लोगों, आम जनता में जो है वो दासों के लिए प्रेम और सहानुभूति का व्यवहार था, जबकि मैंने कहा अपर क्लास के लिए क्रूरतापूर्ण व्यवहार। तो हम श्रमिकों का नियंत्रण पढ़ रहे हैं। इसमें सेवंथ पॉइंट कहता है दासों की भर्ती, रिक्रूटमेंट ऑफ स्लेव्स। अधिकतर जो दास थे वो युद्धबंदी होते थे। युद्ध हुआ, युद्ध में जो बंदी हुए उनको पकड़कर आगे दास बनाकर बेच दिया गया। कहता है जीते गए दासों को खुले में बाजार में बेचा जाता था, ओपन मार्केट में उनको सेल किया जाता था। बोलियां लगती थी, मंडी लगती थी, दासों की मंडी, दास बेचे जा रहे हैं, दास खरीदे जा रहे हैं। तो दास कहाँ से आ रहे थे? मेन दास, दास आ रहे थे युद्ध से। जो युद्ध होते थे उसमें जो बंदी बना लिए जाते थे उनको दास की दास के रूप में बाजार में बेचा जाता था। कहता रोमन साम्राज्य में श्रमिकों पर नियंत्रण। तो श्रमिकों पर कैसा नियंत्रण था? कहता है दास प्रजनन तथा वेतन भोगी मजदूर। आठवां पॉइंट हम श्रमिकों का नियंत्रण पर पढ़ रहे हैं, दास जो प्रजनन और वेतन भोगी मजदूर। क्या है स्लेव ब्रीडिंग और वेज लेबर? कहता है जब पहली शताब्दी में शांति स्थापित होने के लिए लड़ाई झगड़े यानी युद्ध कम हो गए, अब थोड़ी शांति रही, युद्ध कम हो गए तो दासों की सप्लाई में कमी आ गई। अब दासों की सप्लाई में कमी आ गई तो दास लेबर का उपयोग करने वाले दास प्रजनन और वेतन भोगी मजदूर जैसे ऑप्शंस की ओर चले। ठीक है, उनके पास अब दासों की सप्लाई कम है तो उन्होंने कहा दो तरीके अपनाए। जो दास श्रम का जो यूज कर रहे हैं, जो दासों को यूज कर रहे हैं, कहता उन्होंने दो चीज़ अपनाई, एक तो दास प्रजनन यानी स्लेव ब्रीडिंग और दूसरा वेतन भोगी मजदूर, मतलब कि सैलरीड में मजदूरों को। ठीक है, दास को तो आप एक बार खरीदते थे और उसके बाद उसको आप वेतन नहीं देते थे, अब आपने वेतन के रूप में मजदूरों को यूज करना शुरू किया। और दूसरा कह रहा है दास प्रजनन। क्या होता है दास प्रजनन, स्लेव ब्रीडिंग? कहता है गुलामों की संख्या बढ़ाने की एक ऐसी प्रथा जिसके अंतर्गत दासियों और उनके साथ मर्दों को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पैदा करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता था और आगे चलकर उनके बच्चे भी दास बनते थे। तो क्या था, जो दासियां थी उनको ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे पैदा करने के लिए कहा जा रहा है, दास और दासियों को कहा जा रहा है आप बच्चे पैदा करो खूब, दासियां बच्चे पैदा करे जाएं, ज़्यादा बच्चे होंगे उनके बच्चे भी दास बनेंगे तो हमारे पास दासों की सप्लाई में जो कमी आ रही थी हम उसको पूरा कर पाएंगे। तो मैंने कहा दासों की सप्लाई को पूरा करने के लिए दो चीज़ों पे इन्होंने काम शुरू किया, एक तो स्लेव ब्रीडिंग और दूसरा मैंने कहा था वेज लेबर, जो वेतन भोगी मजदूर। समझ आया यहाँ तक?
तो मैंने कहा श्रमिकों का नियंत्रण, इसमें हम आते हैं नाइन्थ पॉइंट। कहता है वेतन भोगी जो मजदूर हैं वो दासों की अपेक्षा अधिक कन्वीनियंट है, मोर कन्वीनियंट है then slaves. कैसे? कहता है salaried workers were not only cheap but they could be easily left and kept. जो सैलरी वर्कर हैं वो सस्ते भी हैं और साथ ही कभी भी हम उनको छोड़ सकते हैं और रख सकते हैं। आज मुझे काम की ज़रूरत है, मैंने बुला लिया मजदूर, काम करवाया, पैसे दिए और कहा जा भैया। जबकि जो हमारा जो गुलाम है, दास है, उसको अपने पास रखना पड़ता था, उसको हमेशा खाना खिलाना पड़ेगा। अगर मेरे पास काम नहीं भी है, अब मैं जो मेरा गुलाम है मुझे उसको खाना तो खिलाना ही पड़ेगा, चाहे खाना कैसा भी दे, देना तो पड़ेगा। उसके जो अदर खर्चे हैं वो भी मुझे वहन करने पड़ेंगे, सारे खर्चे, उसके बीमारी का, उसके बच्चों की बीमारी का, उसके पूरे परिवार का भरण पोषण मुझे करना पड़ेगा। उससे पूरा मैं यूज करूँगा, पर ये एक तरह से थोड़ा महँगा हो गया। तो वेज लेबर कह रहा है वो ज़्यादा कन्वीनियंट थी, जब मर्जी है उसे बुला लो, जब मर्जी है उसे छोड़ दो। समझ आइए कहानी। अब आते हैं इसके बाद श्रम प्रबंधन, लेबर मैनेजमेंट। अब लेबर मैनेजमेंट की हम बात करते हैं, ठीक है। आओ देखते हैं लेबर मैनेजमेंट। कहता है कोलुमेला। सबसे पहले इसमें हम कोलुमेला साहब के बारे में देखते हैं। कौन है कोलुमेला? कहता है Columella a first century writer who came from the South Spain, recommended that landowners should keep a reserve stocks of implements and tools twice as many as they needed so that production could be continuous. Columella जो है वो दक्षिण स्पेन से आया हुआ एक लेखक, पहली शताब्दी में ये आया और ये क्या सिफारिश कर रहे हैं कि जो जमींदार हैं उनको जितनी उनकी ज़रूरत है उससे दुगनी संख्या में इक्विपमेंट्स भी खरीदने हैं, मैंने कहा उपकरण और औजार, ठीक है, दुगनी मात्रा में खरीद के पहले ही रख लेने चाहिए। क्यों रख लेने चाहिए? कहता है क्यों? क्योंकि जो दास है, मैंने कहा दास भी तो महँगा पड़ रहा है हमें, तो हमारा मजदूर खाली बैठा रहेगा। मान लो हमारी मशीन खराब हो गई, हमारा हल खराब हो गया, तो कहता है हमारे पास दुगने हमारे पास औजार होने चाहिए, क्योंकि इसमें हम जो पैसा लगाएँगे औजारों में, वो जो दास में पैसा लगेगा उससे कम होगा। मान लो मुझे घर बनाना है, आपने घर बनाने का एग्जाम्पल देखते हैं, मैंने घर बनाना है और मेरे पास घर में दस मजदूर बैठे हुए हैं और मेरा सीमेंट रोड़ी ख़त्म हो गया। अब सीमेंट रोड़ी जब दोबारा आएगा, जब तक वो चार मजदूर, दस मजदूर चार दिन तक बैठे रहेंगे, यानी कि दस मजदूरों को चार दिन की दिहाड़ी मैं फालतू दूँगा। समझ आया ना? तो इसलिए हमें पहले से स्टॉक को ज़्यादा रखना है ताकि मजदूर खाली ना रहे, क्योंकि मजदूर की भी तो कॉस्ट है। वो ये बात कह रहे हैं। तो क्या कह रहे हैं कि दुगनी संख्या में उपकरण व औजारों को सुरक्षित भंडार रखना चाहिए ताकि जो उत्पादन है लगातार होता रहे, क्योंकि दास संबंधी श्रम समय की हानि ऐसी मदों की लागत से ज़्यादा बैठती है। तो ठीक है ना।
आगे क्या कहते हैं कोलुमेला साहब? कोलुमेला साहब कहते हैं मुक्त और दास, मुक्त यानी कि जो फ्री वेज लेबर मैं लेके आ रहा हूँ, और दास जो मेरा गुलाम है, दोनों ही प्रकार के श्रमिकों के लिए निरीक्षण सबसे महत्वपूर्ण पहलू है। सुपरविजन, उनके ऊपर नज़र रखनी पड़ेगी। आप घर बन रहा है, आप मजदूरों पे ध्यान नहीं रखोगे, मजदूर बैठे रहेंगे पूरे दिन बीड़ी पीते रहेंगे। तो वही चीज़ यहाँ पे क्या रहा है, निरीक्षण यानी सुपरविजन। ठीक है, कहता है in labour management care was taken about labours और slaves should not do labour, उनका ध्यान रखा जाए कि वो काम चोरी ना करें। तो इसके लिए कोलुमेला ने क्या कहा, दस दस श्रमिकों के छोटा समूह बनाने की सिफारिश की कि दस दस लोगों के हम ग्रुप बनाएंगे। जब दस दस यानी कम लोगों का ग्रुप होगा तो उसके ऊपर सुपरविजन जो है आसान होगा, नज़र रखना आसान होगा। फिर कहता है प्लिनी, कोलुमेला के बाद हम पढ़ते हैं प्लिनी। तो प्लिनी के लिए क्या कहता है कि एक प्रसिद्ध प्रकृति विज्ञानी, ठीक है, प्रकृति विज्ञान के लेखक यानी प्रकृति विज्ञान के लेखक, नेचुरल हिस्ट्री के जो एक लेखक है प्लिनी, इनकी एक बुक भी है नेचुरल हिस्ट्री, ठीक है ना। प्लिनी ने दास समूह की आलोचना की। उन्होंने कहा ये जो आप छोटे छोटे ग्रुप बना रहे हो, गैंग बना रहे हो, स्लेव गैंग्स, ये गलत है और ये सबसे बेकार तरीका बताया। क्यों? इसमें कहते हैं पैरों में जंजीर डालकर उनको एक साथ रखा जाता था, ये कि एक अमानुष तरीका बताया, ठीक है। प्लिनी ने सिकंदरिया के फ्रैंकिनसेंस, फ्रैंकिनसेंस जो है यानी सुगंधित राल की फैक्ट्री, इसका जो वर्णन कर रहे हैं और क्या कहते हैं, कड़ा निरीक्षण रखना पर्याप्त नहीं होता। क्या बताते हैं फ्रैंकिनसेंस क्या है? फ्रैंकिनसेंस कहता है एक यूरोपियन नाम है जो वास्तव में सुगंधित राल है। इसका उपयोग धूप, अगरबत्ती और इत्र बनाने के लिए प्रयोग किया जाता था, ठीक है। फ्रैंकिनसेंस जो है यूरोपियन नाम है और इसका यूज कर रहे हैं हम धूप, अगरबत्ती और परफ्यूम बनाने के लिए। कहता है it is type from Boswellia trees, किससे? बोसवेलिया, बोसवेलिया के पेड़ से प्राप्त किया जाता था। यहाँ पे ऐसा आएगा, आप बोसवेलिया में एस लगाना ना भूले, ठीक है। तो बोसवेलिया ट्रीज के कहता है तने में बड़ा छेद करके इसमें रस को बहने देते थे और जब रस सूख जाता था तो उससे राल मिलता था, वो बनता था राल। तो फ्रैंकिनसेंस की सबसे उत्तम किस्म की राल कहाँ मिलती है? अरब प्रायद्वीप से आती थी। कहाँ से आती थी? अरेबियन पेनिनसुला। पेनिनसुला यानी प्रायद्वीप। किसे कहते हैं प्रायद्वीप? मैंने कहा था द्वीप होता है जो चारों ओर पानी से घिरा हुआ हो, जिसके चारों ओर पानी हो, ठीक है। और प्रायद्वीप होता है जो कि तीन ओर पानी से घिरा हो, तीन तरफ पानी हो। जैसे मैंने कहा हमारा इंडिया, भारत, इसके तीन ओर पानी है। तो भारत के पूर्व में क्या है? वेरी गुड, बंगाल की खाड़ी, ठीक है। और पश्चिम में क्या है? अरब सागर। और दक्षिण में क्या है? हिंद महासागर। तो भारत के तीन ओर पानी है ना, इधर बे ऑफ बंगाल, इधर मैंने कहा अरेबियन सी, ठीक है। तो भारत क्या है? पेनिनसुला यानी कि प्रायद्वीप।
अब प्लिनी आगे कहते हैं, a law of 398 referred that the workers' bodies are tainted so they could be traced and identified. जो 398 का एक कानून है, इसमें क्या कहा गया है, जो उसका मजदूर है उसके शरीर को दागा जाता है। दागना आप देख सकते हैं, कभी आपने किसी गाय भैंस या मवेशी को पाला हो तो, या आपने गांव ग्रामीण परिवेश से संबंध रखते हो तो आपने देखा होगा जानवरों के शरीर पर एक निशान बनाया जाता है दाग कर गर्म उससे, ठीक है, तो जिससे उसके शरीर में निशान यानी पहचान के लिए कि ये हमारी गाय है। जानवरों के मैंने देखा है कान भी काट लिए जाते हैं निशानी बनाने के लिए, गाय के कान में कट बनाया जाएगा या इस तरह दागा जाता है कि उसकी आइडेंटिटी के लिए। तो यही अमानवीय प्रथा कहता है, उस समय मजदूरों के शरीर को दागा जाता था कि अगर वो कहीं भागे छिपे तो उनको पहचाना जा सके, ये हमारा दास है। अगला टॉपिक है इसमें परवर्ती पुराकाल, लेट एंटिक्विटी। परवर्ती पुराकाल मैंने कहा क्या, चौथी से सातवीं शताब्दी, फोर्थ सेंचुरी। तो फोर्थ सेंचुरी कब से शुरू होगी, ध्यान दे, फोर्थ सेंचुरी 401 से शुरू नहीं होगी। कई बच्चे इसमें गलती करते हैं, मैंने बहुतों को ये गलती करते देखा है, तो आप मैं इसे हर बार बताता हूँ, ध्यान दे, चौ-, 301 से शुरू होती है चौथी शताब्दी, ओके, 401 से शुरू होगी पांचवी शताब्दी, ठीक है, सातवीं शताब्दी तक, तो आठ, सात सौ एक से आठवीं शताब्दी शुरू हो जाएगी, तो इस 700 तक मैं इसीलिए कह रहा हूँ, तो आप 301 से चा-, 700 तक समझ सकते हो, ओके। तो चौथी शताब्दी मतलब 300 से लेकर 700, ये पीरियड है हमारा परवर्ती पुराकाल का। क्या है परवर्ती पुराकाल? कहता है late antiquity is the term now used to describe the final fascinating period in the evolution and breakup of the Roman empire. यानी कि क्या है, रोमन साम्राज्य का जो उद्भव, विकास और पतन, हमने जो इसका शुरुआत और इसका डेवलपमेंट और लास्ट में इसका डिक्लाइन, जब हम इसकी इस अवधि को पढ़ते हैं तो उसमें जो लास्ट का जो अंतिम दिलचस्प अवधि है, यानी इसका जो लास्ट का पीरियड, तो उसको हमने परवर्ती पुराकाल शब्द से संबंध रखा, उसको बोला, संबद्ध करा है, यानी कि जोड़ा है। तो परवर्ती पुराकाल यानी कि इसका लेट, लेट मतलब बाद का, तो बाद का जो पीरियड है उसको हम कह रहे हैं परवर्ती पुराकाल, ठीक है। और इसमें क्या परिवर्तन आए, चेंजेस, तो कहता है पहला मैंने कहा सम्राट कॉन्स्टेंटाइन द्वारा परिवर्तन। तो सम्राट जो कॉन्स्टेंटाइन है उनके द्वारा क्या परिवर्तन आए, तो कहता है changes affected by emperor Constantine. Emperor Constantine deciding to make Christianity the official religion. जो सम्राट कॉन्स्टेंटाइन है उन्होंने ईसाई धर्म को राजधर्म बनाने का फैसला किया। और कॉन्स्टेंटाइन के सबसे महत्वपूर्ण नवाचारों उनमें क्या था, मौद्रिक क्षेत्र में थे। सबसे ज़्यादा उनके इनोवेशंस कहाँ थे, मॉनेटरी में, यानी कि मुद्रा के क्षेत्र में। मुद्रा के क्षेत्र में क्या किया उन्होंने, उन्होंने सॉलिडस पेश किया। सॉलिडस क्या है, ये क्वाइन है, weighing 4.5 gram of pure gold, सा-, साढ़े चार ग्राम का pure gold, it's a gold not good, okay. तो कहता है क्या, मैंने कहा जो कॉन्स्टेंटाइन है, इन्होंने जो मेन है मौद्रिक क्षेत्र में सबसे बढ़िया इनोवेशन किया। क्या किया? सॉलिडस पेश किया। क्या पेश किया? सॉलिडस। सॉलिडस क्या है? मैंने कहा सॉलिडस एक साढ़े चार ग्राम का शुद्ध सोने का सिक्का है। दूसरा मैंने कहा चेंजेस क्या है? सम्राट डायोक्लीशियन जो 284 से 305 इनका पीरियड है, इन्होंने प्रशासन में जो परिवर्तन किए, क्या कहता सम्राट ने देखा कि साम्राज्य का विस्तार काफी अधिक हो चुका, काफी बड़ा साम्राज्य उसके पास पहले ही है, तो उन्होंने क्या किया, जो कम सामरिक और आर्थिक महत्व वाले क्षेत्र है उन्हें छोड़ दिया। Okay, the emperor saw that the empire had expanded considerably, therefore the emperor abandoned territories with little strategic and economic importance. जो कम हमारे सामरिक यानी कि स्ट्रेटेजी का और इकोनॉमिक यानी आर्थिक रूप से हमारे लिए कम इंपॉर्टेंस का है, उस एरिया को उन्होंने कहा छोड़ दो, ये हमारे काम, इसमें ज़्यादा पैसा यहाँ लगा के क्या फ़ायदा है ना। हम कश्मीर को अपनी सामरिक शक्ति के लिए रखते हैं, नहीं तो कश्मीर क्या है हमारी अनबान शान, हम उसको छोड़ नहीं सकते क्योंकि सामरिक इंपॉर्टेंस भी है, आर्थिक तो है ही, ठीक है, टूरिज्म तो है ही, पर सामरिक भी है क्योंकि बॉर्डर का इलाका है, वहाँ से हम पाकिस्तान से लेकर अफगानिस्तान से लेकर चाइना, इन सब के ऊपर नज़र रखी जा सकती है। अगर वो हमारे हाथ में नहीं होगा तो हम तीन देशों के ऊपर नज़र रखना थोड़ा मुश्किल रहेगा। तो सामरिक मैंने कहा स्ट्रेटेजिकली भी जो हमारे इंपॉर्टेंट नहीं है, कहता है उनको उसने छोड़ दिया। सम्राट डायोक्लीशियन ने साम्राज्य की सीमाओं पर किले बनवाए, फोर्टिफाइड कर दिया साम्राज्य को। कहता प्रांतों का पुनर्गठन किया, रीऑर्गेनाइज्ड किया, ठीक है, पुनर्गठन। हाँ जी, कहता है असैनिक कार्यों को सैनिक कार्यों से अलग कर दिया। ये हमारे सिविलियन वर्क है, ये मिलिट्री वर्क है। सिविलियन वर्क को मिलिट्री वर्क से अलग कर दिया ताकि मिलिट्री में जो है और एफिशिएंसी बढ़े। कहता है उन्होंने सैन्य कमांडरों को अधिक स्वायत्तता प्रदान की, granted greater autonomy to the military commanders. Military commanders को ड्यूस भी कहते हैं। कहता है who became more powerful, इससे वो और ज़्यादा ताकतवर हो गए। ओके, तो मैंने कहा क्या इन्होंने सामरिक और आर्थिक जो कम महत्व वाले क्षेत्र थे उनको छोड़ दिया और साम्राज्य की सीमाओं पर किले बनवाए। किले बनवाए मतलब फोर्टिफाइड कराया साम्राज्य की सीमाओं को। हाँ जी, कहता है रिकॉग्नाइज्ड प्रोविंशियल बाउंड्रीज, जो इसकी सीमाएँ हैं उनका पुनर्गठन किया और जो आपके सिविलियन फ्रॉम मिलिट्री फंक्शन उनको सेपरेट किया, जो असैनिक कार्य हैं उन्हें सैनिक कार्यों से अलग कर दिया। कहता है ही granted greater autonomy to the military commanders, जो मिलिट्री कमांडर्स हैं, जो ड्यूसीज हैं, उनको ज़्यादा स्वायत्तता दी। स्वायत्तता दी मतलब ऑटोनॉमी, उनके हाथ खुले किए कि आप काम करिए। Who became powerful, जिससे कि वो और पावरफुल बने। ठीक है, तीसरा है आर्थिक परिवर्तन। मैंने कहा इकोनॉमिक लाइफ में क्या चेंजेस आए। The late antiquity period witnessed considerable changes in economic life. परवर्ती पुराकाल में आर्थिक विकास में वृद्धि हुई। ठीक है, कहता है औद्योगिक प्रतिष्ठानों और ग्रामीण उद्योगों धंधों के पर्याप्त मात्रा में पूंजी लगाई गई। आर्थिक विकास में वृद्धि हो रही है, जो आपके औद्योगिक प्रतिष्ठान है, ग्रामीण उद्योग धंधे हैं, इनमें पूंजी लगाई जा रही है। तेल मिल, शीशे के कारखाने, पेंच की प्रेसें और तरह तरह के पानी की मिलें ये स्थापित की जा रही हैं। लंबी दूरी के व्यापारों में सुधार हो रहा है। ठीक है, इस सबसे क्या हुआ, मजबूत शहरी समृद्धि यानी कि स्ट्रॉन्ग अर्बन प्रॉस्पेरिटी, समृद्धि मतलब वेल्थ, पैसा हुआ, ठीक है। फिर कहता है चौथा जो चेंजेस आया, इस्लाम का उदय। सातवीं शताब्दी में एक नया धर्म इस्लाम का उदय हुआ। कब? सेवन्थ सेंचुरी में, और जिसके बाद ईसाइयों और मुसलमानों के बीच काफी धर्म युद्ध हुए। Okay, after which there were a lot of religious battles between Christians and Muslims. अब कहता है जो परवर्ती पुराकाल में जो परिवर्तन आए उनका क्या प्रभाव पड़ा, इफेक्ट पूछ रहा है। तो मैंने कहा आप इफेक्ट देख सकते हैं। कहता है लोगों के जीवन स्तर में सुधार आया, ठीक है, उनका जो जीवन स्तर है वो सुधरा। शहरी संपदा और समृद्धि में वृद्धि हुई, जो शहरों में संपदा यानी कि वेल्थ, ठीक है, उसमें थोड़ी सी इंक्रीमेंट हुई। स्थापत्य कला में नए नए रूप विकसित हुए, स्थापत्य कला जो हमारा आर्किटेक्चर है ये डेवलप हुआ। प्लेंटी ऑफ एमिनिटीज, एमिनिटीज मतलब हमारे पास सुख सुविधाएं खूब भरपूर तेजी से आई। जब जीवन स्तर में सुधार हो रहा है, समृद्धि आ रही है, तो हम अपने सुख सुविधा के सामानों को बढ़ाएंगे। कहता है शासन करने वाले कुलीन पहले से कहीं अधिक धनी और शक्तिशाली हो गए। जो उच्च वर्ग है वो पहले से पावरफुल हो गया और रिचर हो गया, यानी कि ज़्यादा ज़्यादा पैसा आया। मुद्रा का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता था, अब मुद्रा का यूज हो रहा है, लोगों के पास पैसा है और ग्रामीण संपदाएं काफ़ी मात्रा में सोने के रूप में लाभ कमाती थी। ओके, फिर कहता है यूनान और रोमवासियों की पारंपरिक धार्मिक संस्कृति। देखते हैं धार्मिक संस्कृति, इसमें क्या कहता है। पहला, बहुदेववादी पॉलीथिज्म। यूनान और रोमवासियों की पारंपरिक धार्मिक संस्कृति बहु बहुदेववादी थी। बहुदेववादी मतलब जिसमें बहुत सारे देवताओं को पूजा जाता था। ये लोग अनेक पंथों और उपासना पद्धतियों में विश्वास रखते थे। ओके, कहता है अनेक देवी देवता, मैनी गॉड्स एंड गॉडेसेस। अनेक रोमन इतालवी देवों जैसे जुपिटर, जूनो, मिनर्वा और मार्स और यूनानी एवं पूर्वी देवी देवताओं की पूजा किया करते थे। ठीक है, कितने मैंने कहा ये इतालवी देव हैं, कौन कौन से इटालियन देवता हैं इनके? जुपिटर, जूनो, मिनर्वा और मार्स, और यूनानी और पूर्वी देवी देवताओं के लिए पूजा करते थे, जिसके लिए उन्होंने साम्राज्य में क्या किया, हजारों मंदिर, मठ और देवालय बनाए थे। तीसरा इसमें आता है जो इनके रिलीजियस कल्चर है, उसमें रोमन्स में देख सकते हैं यहूदी धर्म। साम्राज्य का एक अन्य बड़ा धर्म यहूदी धर्म था। सबसे बड़ा ईसाई था, ईसाई के बाद जुडाइज्म यानी यहूदी धर्म। फिर आता है ईसाईकरण। ईसाईकरण द्वारा ईसाई धर्म भिन्न भिन्न जन समूहों के बीच फैलाया गया। ईसाईकरण मतलब लोगों को ईसाई बनाया जाना, ठीक है, धीरे धीरे संपूर्ण समाज के लोगों का ईसाईकरण होने लगा। ठीक है, आते हैं इसमें अगला टॉपिक है रोमन साम्राज्य का पतन, decline of the Roman empire. इसमें पतन का सबसे पहले कहता है क्या कारण है, प्लेग की महामारी, एक प्लेग फैला। पूर्वी भाग की जनता जो ज़्यादा खुशहाल थी कंपेरेटिवली वेस्ट से। तो कहता है 540 के दशक में प्लेग की महामारी के कारण जो लगभग पूरा जो भूमध्य सागरीय प्रदेश है वो प्रभावित हुआ।
फिर एक आता है post Roman states. Post Roman states में क्या है, कहता है राजनीतिक दृष्टि से पश्चिम में साम्राज्य जो है खंडित हो गया, क्योंकि उत्तर से आने वाले जर्मन मूल के समूह, जो उत्तर से जर्मनी मूल के जो समूह हैं, यानी जर्मन जो ब्रीड के लोग हैं, जर्मन जो हैं वो आक्रमण कर रहे थे। कौन? गॉथ, वैंडल, लोम्बार्ड, ये सारे जो जर्मन मूल के समूह हैं। कौन? गोथ, वैंडल, लोम्बार्ड। कहते हैं इन सभी ने बड़े प्रांतों को अपने अधिकार में ले लिया था और अपने अपने राज्य स्थापित किए थे। इनको क्या कहते थे? रोम उत्तर राज्य, ठीक है, पोस्ट रोमन स्टेट। पोस्ट मतलब बाद का, तो रोम के बाद का जो स्टेट थे। इनमें क्या है, हम इंपॉर्टेंट राज्य कह सकते हैं। स्पेन में विसिगॉथ्स, गॉल में कहता है फ्रैंको, इटली में लोम्बार्ड्स, ओके। इस्लामिक क्रांति पतन का एक कारण ये भी कहता है इस्लाम का अरब प्रदेश में उद्भव हुआ और फिर पूरे विश्व में उसका विस्तार होने लगा। तो प्राचीन विश्व इतिहास की सबसे बड़ी राजनीतिक क्रांति कहा जाता है इस्लामिक क्रांति। चौथा इसमें पॉइंट कहता है ईरानियों से लड़ाई। रोमन साम्राज्य का पतन का चौथा कारण कहता है ईरानियों से लड़ाई। सातवीं शताब्दी के प्रारंभिक दशकों में रोम और ईरान के बीच दोबारा लड़ाई छिड़ गई, जो हमने शुरू में पढ़ा था फर्स्ट पार्ट में, तो कहता है इनके बीच दोबारा लड़ाई छिड़ गई। तीसरी शताब्दी से शासन कर रहे ससानी वंश, पढ़ा था हमने पिछले पार्ट में, ससानी वंश के शासकों ने मिस्र सहित सभी विशाल पूर्वी प्रांतों में बड़े स्तर पर आक्रमण कर दिए। तो ईरानी से लड़ाई भी कहता है रोमन साम्राज्य के पतन का एक बड़ा कारण। तो आज का वीडियो इतना ही, ये पार्ट आपका खत्म हो गया है। अब इस चैप्टर के लिए मैं आपके लिए कुछ क्वेश्चंस लेके आऊँगा जल्दी ही। आप इन चारों पार्ट्स को अच्छे से देखें और आने वाले क्वेश्चंस के लिए तैयार हो जाएं। बहुत जल्दी आपके लिए लेके आ रहा हूं मैं बहुत सारे क्वेश्चंस। ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए नमस्ते, बाय बाय, टाटा।